Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की cbse बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के questions भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। सो, आज हम क्या करने वाले हैं, हम करेंगे मोस्ट important question. ज़रूरी है ना? हाँ जी, बहुत ज़रूरी है। क्यों है ज़रूरी? इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, जहाँ इंपॉर्टेंट वर्ड आ जाए तो ज़रूरी तो हो गई। चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया था, ncert सॉल्यूशंस हमने कर लिए थे, एमसीक्यूज हमने कर लिए थे, अब बची बारी मोस्ट important questions की, तो ये भी करेंगे, इसे भी क्यों छोड़ेंगे। तो आपको क्या करना है, आप भी मत छोड़िए, आप भी एक काम कर लीजिए, क्या कर लीजिए भाई, शेयर कर दीजिए लिंक अपने क्लासमेट्स को, और क्या कर दीजिए, और लाइक कर दीजिए मेरे मोटिवेशन के लिए। क्या लाइक करना है आपको, क्या लाइक करेंगे आप, ऑब्वियसली सेशन को लाइक करेंगे। सो स्टार्ट करें। चलो, पहला question, why the rulers of the Middle Ages faced difficulties to rule the Indian subcontinent? ऐसा क्या था जो पुराने टाइम के जो रूलर्स थे मिडिल एजेस के, वो इतने बड़े सबकॉन्टिनेंट में रूल करने में लाइक वो प्रॉब्लम फेस करते थे, डिफिकल्टी फेस करते थे। इसके पीछे क्या रीज़न था, क्या ऐसी प्रॉब्लम थी जिसके कारण भाई इन्हें डिफिकल्टी फेस करनी पड़ जाती थी, किनको, जो मिडिल एजेस के जो रूलर्स थे। जल्दी बताइए क्या ऐसा रीज़न था, जल्दी बताओ क्या रीज़न था भाई, आपको बताना है रीज़न, जल्दी बताइए क्यों ऐसा था कि वो जो है रूलर्स फेस करते थे प्रॉब्लम मिडिल एजेस के टाइम। ठीक है, हमने देखा था ना, क्या थी भाई, डाइवर्सिटी थी। क्या थी, डाइवर्सिटी थी। वैसे इतना बड़ा एरिया, ऊपर से डाइवर्सिटी, इतने वैरायटी ऑफ धर्म के लोग, कास्ट के लोग, कल्चर के लोग, रिलीजियस बैकग्राउंड के लोग, रीजनल बैकग्राउंड के लोग, तो उनको मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल था। जीत तो लेंगे, चलो जीत तो लो, बट सब खुशी से रहे, सब पीसफुली चीज़ें चले, तो थोड़ा सा मुश्किल था। तो इसलिए क्या होता था, डिफ़िकल्टी फेस होती थी। मतलब कुछ टाइम के लिए जीत तो लेते थे, फिर वो जो वहाँ के जो राजा महाराजा खुद को इंडिपेंडेंट करा लेते थे, ज़्यादा टाइम तक मतलब वो चीज़ें चल नहीं पाती थी। तो ऐसा क्यों था, हमने देखा था काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी के कारण, क्योंकि इतनी ज़्यादा डाइवर्स कंट्री थी, है भी इवन इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी थी। तो आंसर हमारा देखते हैं क्या कह रहा है।
It was because people of diverse backgrounds and cultures lived in the Indian subcontinent. ऐसा इसलिए होता था क्योंकि पीपल, लोग क्या थे, बढ़िया मतलब डाइवर्स बैकग्राउंड के थे, अलग-अलग बैकग्राउंड के थे और अलग-अलग कल्चर्स के थे, जो कहाँ रहते थे, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, है ना। इतने डाइवर्स बैकग्राउंड के लोग, इतने अलग-अलग कल्चर के लोग कहाँ रहते थे, यहाँ पे रहते थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। तो सबको बिल्कुल मैनेज करके चलना मुश्किल हो जाता था, तो डिफ़िकल्टी होती थी। ऐसा नहीं कि डर, किसी बात का डर, डर इस बात का कि भाई ये अलग-अलग धर्म, अलग-अलग कल्चर के लोग हैं तो कैसे वो ज़्यादा टाइम तक हमारे अंडर रह सकते, तो मुश्किल था, इतना पॉसिबल नहीं था। जीत लो बट मैनेज कर लो, उसमें फ़र्क होता था। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? आगे बढ़े कि भाई इसी कारण क्या मैनेज नहीं कर पाते थे। आगे बढ़ते हैं। Question number 2, Who defeated Ibrahim Lodi and his Afghan supporters in 1526? किसने इब्राहिम लोदी को हराया था और उसके अफगान सपोर्टर्स को 1526 में? जल्दी बताओ। हमने देखा था ना इब्राहिम लोदी को हराया था किसी ने, कौन थे वो? महाराजा धीराज नहीं, ये तो मैं ऐसे ही बोल रही हूँ। कौन थे वो एम्परर जिस जिन्होंने इब्राहिम लोदी को हराया था? अकबर थे, बाबर थे, हुमायूं थे, जहांगीर थे, शाहजहां थे, औरंगजेब थे। आप बोलोगे मैम आप बस सबके नाम ले लो, है ना, जो एक आध आ भी रहा होगा तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो कौन थे, जल्दी जल्दी से बताओ कौन थे भाई वो? इब्राहिम लोदी को किसने हराया था, याद है किसने हराया था? ऐसा कुछ नाम था क्या? क्या ऐसा कुछ नाम था? Babur. Babur defeated Ibrahim Lodi and his Afghan supporters in 1526 at Panipat. Babur ने किसको हराया था? बाबर ने इब्राहिम लोदी और उसके अफगान सपोर्टर को पानीपत के युद्ध में हराया था। फिर देखा नहीं था दिल्ली और आगरा को जीत लिया था, मतलब सीज कर लिया था दिल्ली को। आया समझ में? चलो। What do you mean by the rule of primogeniture? ये जो टर्म है प्राइमोजिनेचर, इससे क्या समझते हो आप? ये मैंने कहा था ना इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये प्राइमोजिनेचर से क्या समझते हो, क्या समझते हो प्राइमोजिनेचर से? हमने देखा था ना कि जो Mughals थे वो बिलीव नहीं करते थे प्राइमोजिनेचर में, उनको को पार्टनर ही पसंद था। अच्छा मैं आपको बताती हूँ, ऑप्शन देती हूँ, क्या लगता है आपको प्राइमोजिनेचर क्या है? मतलब सब में बराबर बांटना या बड़े बेटे को ही देना, बस ये बताइए कौन सा इसके लिए टर्म है प्राइमोजिनेचर। प्राइमोजिनेचर ये था कि जब सिर्फ बड़े बेटे के पास सत्ता हो, सब कुछ बड़े बेटे को दे दो और बाकी किसी को कुछ ना मिले, तो वो प्राइमोजिनेचर था जिसके अगेंस्ट Mughals थे, जिसको पसंद नहीं करते थे। तो प्राइमोजिनेचर का मतलब <coughs> क्या है देखते हैं।
Under the primogeniture system the eldest son inherits the father's property after his death. जब पापा की डेथ हो जाती है, फादर की डेथ हो जाती है, तो बड़े बेटे को सारा सब कुछ मिल जाता है, प्रॉपर्टी बड़े बेटे के पास चली जाती है। तो ये क्या होता है? प्राइमोजीनेचर। क्या होता है ये? ये होता है प्राइमोजीनेचर, जो कि Mughals को बिल्कुल पसंद नहीं था, वो इसके अगेंस्ट थे। ठीक है, आगे बढ़े। चलो, व्हाट इज द मनसबदार? अभी मनसबदार क्या होते हैं जल्दी बताओ। इतना पढ़ा है मनसब, मनसबदार, जागीरदार, जब्त वगैरह, जल्दी बताओ क्या है मनसबदार, कौन है मनसबदार? अब आप बोलोगे मैम कोई इंसान ही होगा। हाँ इंसान तो होगा, बट प्रॉपर एक डेफिनेशन बतानी है ना। चलो, Mansabdar refers to an individual who holds a mansab, that is a position or rank in Mughal administration. भाई मनसबदार वो होते हैं एक इंडिविजुअल या ऐसा मतलब ऐसा इंडिविजुअल जो क्या करता है, जो होल्ड करता है मनसब को। तो it refers to an individual who holds a mansab, जो मनसब को होल्ड करता है। मनसब का मतलब अ पोजीशन और रैंक इन मुगल एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब एक कोई पोजीशन है या कोई रैंक जिसे कहते हैं मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे। हम कहते थे ना जो मुगल सर्विस ज्वाइन करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको मनसबदार। ठीक है, तो भाई जो मनसबदार ज्वाइन करेंगे यानी उनको एक रैंक मिलेगी, एक पोजीशन मिलेगी, ठीक है, मनसब मिलेगा। आया समझ में? ठीक है, आगे बढ़े। चलो question number five, what is the meaning of jagir? Jagir से क्या मतलब समझते हैं? What do you mean by the term jagir? देखते हैं। Mansabdar receives their salaries as revenue assignments known as jagir. जब मनसबदार को उनकी सैलरी एज रेवेन्यू असाइनमेंट्स मिलती थी तो उसको हम जागीर बोलते थे। मतलब मनसबदार की सैलरी कैसी रहती थी? रेवेन्यू असाइनमेंट के तौर पे, तो इसको क्या बोलते थे हम, इस टर्म को हम बोलते थे जागीर। आया समझ में? इजी है ना? चलो फाइव क्वेश्चन हमारे हो गए हैं। क्या आपने अभी तक लाइक किया है? क्या आपने अभी तक शेयर किया है? क्या आपने अभी तक एक भी कमेंट किया है? मतलब कमेंट एज इन कुछ भी डाउट हो, कुछ भी क्वेश्चन हो, या कुछ आप खुद आंसर कर रहे हो, क्या अभी तक कुछ भी किया है या बस बैठ के देख रहे हैं? हम्म, नहीं ना, करा है ना? चलो अब आप कह रहे हो तो मैं भरोसा कर लेती हूँ, और लाइक भी कर दो और शेयर भी कर ही दो, ठीक है? अभी क्योंकि और भी क्वेश्चन आना बाकी है, ठीक है? चलो, what was another name of Noor Jahan? Noor Jahan का एक और नाम था, क्या था वो अदर नेम नूर जहाँ का? नूर जहाँ टाइटल तो चलो उनको बाद में दिया, जो अदर उनका नेम था वो क्या था जल्दी बताओ। नूर जहाँ टाइटल तो बाद में ऐसा दिया गया, उनका जो रियल नेम या कह लीजिए अदर नेम वो क्या था जल्दी बताइए।
हमने पढ़ा था नूरजहाँ का इन्फ्लुएंस जहांगीर के कोर्ट में, क्या नाम था उनका? मेहरुनिसा। अदर नेम क्या था उनका? नाम था Mehrunisa. Mehrunisa was the another name of Noorjahan. क्या नाम था? मेहरुनिसा। आया समझ में? आगे बढ़े। चल, Why was Babur forced to leave his ancestral throne? क्यों भाई बाबर को अपना एंसेस्ट्रल थ्रोन छोड़ना पड़ा? जो उनका भाई चला आ रहा था, जो उनके पूर्वजों का जो थ्रोन था, जो गद्दी थी, जो चली आ रही थी, वही उनको मिलती, तो क्यों छोड़नी पड़ी? ऐसा क्या रीज़न था कि उन्हें अपने एंसेस्ट्रल थ्रोन को छोड़ना पड़ा? किसको? बाबर को। क्या रीज़न था? हमने देखा था ना किसी का इन्वेजन हुआ था, किसका इन्वेजन हुआ था? हमने देखा था उज़्बेक्स का इन्वेजन हुआ था। देखते हैं। Babur forced to leave his ancestral throne due to the invasion of another Mongol group, the Uzbeks. जो किसके अनदर मंगोल ग्रुप उज़्बेक्स का इन्वेजन हो रहा था, इसी कारण से बाबर को अपना एंसेस्ट्रल थ्रोन छोड़ना पड़ा। ये हमने पढ़ा था, है ना। आगे बढ़े, चल। What were used by Babur for the first time in the war warfare? भाई वॉरफेयर में ऐसी क्या चीज़ थी जो बाबर ने फर्स्ट टाइम यूज़ की थी, पहली बार बाबर ने यूज़ की थी? याद करो। चलो मैं हिंदी में उसको बता दूं, तो हिंदी में हम उसको तोप जैसा कुछ दिख रहा था, तोप कह रहे थे। इंग्लिश में क्या है, मतलब बुक में हमने क्या टर्म पढ़ा था, जल्दी बताइए। मैंने आपको इतनी हिंट दे दी, तो हम उसको इंग्लिश में तो मतलब हिंदी में तो मैंने बता दी, इंग्लिश में आप बताइए उसको क्या बोलते हैं जो फर्स्ट टाइम वॉर में बाबर ने यूज़ किया था। क्या था वो? कैनन्स थे। क्या था भाई? वो थे cannons were used by Babur for the first time in the first battle of Panipat. Panipat की फर्स्ट बैटल में ये जो थी चीज़, इसको फर्स्ट टाइम यूज़ किया था बाबर ने, कैनन्स को। ठीक है, आगे बढ़े, आ गया याद अब? चलो। What is the name of the third volume of the Akbarnama? Akbarnama के थर्ड वॉल्यूम का क्या नाम है? अकबरनामा के थर्ड वॉल्यूम का क्या नाम है? याद करो क्या नाम था। हमने देखा था ना कि थ्री वॉल्यूम में अबुल फजल ने डिवाइड किया था, तो क्या नाम है थर्ड वाले वॉल्यूम का? जल्दी जल्दी बताइए। What is the name of the third volume of Akbarnama? क्या नाम था? आईने अकबरी, यही नाम था ना। क्या नाम था भाई उसका? उसका नाम था the third volume of Akbarnama is Ain Akbari. क्या नाम था भाई? आईने अकबरी। आया समझ में? आगे बढ़े, चल।
Question number 10, why Mughals were proud of their Timurid ancestry? ऐसा क्यों था कि तिमुरिद एंसेस्ट्री को मुगल ज़्यादा पसंद करते थे? उन्हें मंगोल्स कहलाना पसंद नहीं था कि नहीं हम उनके वंशज नहीं, हमें मत बोलो मंगोल्स, हमें तिमुरिद ये बोलो तो हमें ज़्यादा प्राउड फील होगा। ऐसा क्यों? ऐसा क्या करा था भाई? ऐसा कौन सा स्पेशल काम करा था तिमुरिद ने? तिमुरिद ने क्या करा था? दिल्ली को कैप्चर करा था एक बार पहले, तो इसी बात से काफ़ी प्राउड फील करते थे, ठीक है Mughals. तो उनको खुद को तिमुरिद का एंसेस्टर कहलाना ज़्यादा पसंद था, किसका? तैमूर का, ठीक है। Mughals were proud of their Timurid ancestry as Timur had captured Delhi in 1398, क्योंकि तिमूर ने कैप्चर करा था दिल्ली को 1398 में, तो इस चीज़ से वो प्राउड फील करते थे कि भाई देखो हमारे एंसेस्टर ने ऐसा करा। और मंगोल्स से क्यों चिढ़ते थे कि मंगोल्स का हमें वंशज नहीं कहलाना, क्यों? क्योंकि भाई वो वैसे ही मार काट के बहुत ज़्यादा फेमस था, खून की नदियाँ बहा देना, तो ये पसंद नहीं था उन्हें, ठीक है। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। What was जात? ये जात या जात ये क्या था? ये टर्म हमने देखा था ना, किसके लिए यूज होता था? जल्दी बताओ। एडमिनिस्ट्रेशन जब हम पढ़ रहे थे, हम मनसबदार मनसब पढ़ रहे थे, तो ये जो टर्म है जात, ये किसके लिए यूज होता है? जल्दी बताओ। हमने देखा था कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू में रैंक और सैलरी के। चलो, Rank and salary were determined by numerical value called Zat. The higher the Zat, the more prestigious was noble's position in court and the larger his salary. किसको लिए यूज होता था? ये यूज होता था रैंक और सैलरी के लिए। किसके लिए यूज होता था? ये यूज होता था रैंक और सैलरी के लिए, जो न्यूमेरिकल टर्म में डिटरमाइन किया जाता था, जिसको बोलते थे ज़ात, ठीक है। जितनी अच्छी, जितनी अच्छी आपकी ज़ात होगी उतनी ज़्यादा अच्छा आपका प्रेस्टीजियस अथॉरिटी, आपके पास पावर होगी, आपका नाम होगा। तो the more prestigious the was the noble's position, जितनी अच्छी नोबल की पोजीशन होगी ना उतनी अच्छी उसकी सैलरी होगी, ठीक है। जितनी अच्छी पोजीशन, प्रेस्टीजियस पोजीशन, उतनी अच्छी सैलरी। तो ज़ात किसके लिए डिनोट करते हैं न्यूमेरिकल टर्म्स में? किसके लिए? रैंक और सैलरी को डिनोट करने के लिए। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Question number 12, how were the Mughal emperors greater than their predecessors? ये हटा देना, ये बाय मिस्टेक आ गया होगा, इसको कट कर दो। How were the Mughal emperors greater than their predecessors? जो मुगल एम्परर थे अपने, जो उनके पूर्वज रहे होंगे, दादा परदादा, उनसे क्यों इतने ज़्यादा बेटर थे? ऐसा क्या खास था इनमें जो ये उनसे ज़्यादा बेटर थे? जल्दी बताओ। हमने चैप्टर की स्टार्टिंग में पढ़ा था, क्या था, क्यों मुगल एम्परर जो थे ग्रेटर थे अपने प्रेडिसेसर्स से, क्यों थे? हमने देखा था ना इंडिया कैसी कंट्री थी, डाइवर्स। अब इतनी बड़ी कंट्री को ऊपर से इतने वास्ट एरिया को कंट्रोल में करना बहुत बड़ी बात है, उसमें भी अगर डाइवर्सिटी हो तो उनको इन्होंने बहुत कम टाइम में, बहुत ही कम टाइम में अपने अंडर ले लिया था। किसने? Mughals ने।
Unlike their predecessors who believed in plunder and massacre, the Mughals felt proud to be called the descendants of Timurid. Mughals created a huge empire and accomplished much more what had hitherto seemed impossible in short time. They captured Indian subcontinent, introduced different ideas of governance, left a political legacy. अब क्या था, जो इनके एंसेस्टर्स जो पुराने थे वो क्या करते थे भाई, मारकाट मचा रहे हैं, बंदी बना रहे, ये लोग ऐसा नहीं करते थे। इन्होंने दूसरा तरीका अपनाया, मतलब अपने जो किसी को हरा रहे हैं, मतलब किसी किंगडम को अपने अंडर कर भी रहे हैं ना, तो उनसे दोस्ती बरकरार रखी हुई है। कैसे? मतलब उनसे ऐसा नहीं कह रहे कि चलो अब हमने आपका एरिया जीत लिया ना, चलो जाओ यहाँ से, आपको या उनको भाई जेल कर दी या गुलाम बना लिया, ऐसा कुछ नहीं करते थे। वो उनको राजपाट करने देते थे और सारे धर्मों की इज्जत भी करते थे, मार काट ये ज़्यादा खून खराबा नहीं मचाते थे। तो इसीलिए इतना ज़्यादा सक्सेसफुली क्या कर पाए ये लंबे समय तक और अच्छा वास्ट एम्पायर क्रिएट कर पाए। क्यों? क्योंकि जब जो इनके अंडर राजा थे वो सोचते थे कि भाई ठीक है, मानो हम इनके सामने वैसे भी कुछ नहीं कर पा रहे तो एटलीस्ट ये हमें परेशान तो नहीं कर रहे, तो बेटर है, ठीक है। जैसे हमने देखा था जो राजपूत राजा थे अपनी राजपूत बेटियों की शादियां करवा देते थे Mughals में, ताकि क्या हो भाई खुद इनको भी अच्छी रैंक मिल जाए, तो इनको अच्छी रैंक भी मिल जाती थी और बढ़िया घनिष्ठ संबंध भी बरकरार रहते थे, ठीक है, तो वो भी सेफ, वो भी safe. Unlike their predecessors who believed in plunder and massacre, जो इनके भाई पुराने जो लोग थे वो किस में बिलीव करते थे कि भाई मार काट, खून खराबा, तो ये Mughals को पसंद नहीं था, इस चीज़ से वो अच्छा फील नहीं करते थे। वो किस चीज़ को लेके प्राउड फील करते थे कि भाई हम तिमुरिद के, तिमुरिद के डिसेंडेंट हैं। अब वो मसैकर की बात आ रही तो यानी मंगोल्स, क्यों? क्योंकि जो Mughals थे ये मम्मी के साइड से कहाँ से थे, चंगेज़ खां के साइड से थे, और पापा के साइड से तैमूर के साइड से थे। बट पसंद तैमूर को करते थे, चंगेज़ खान को नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा खून खराबा होता था, इसलिए पसंद नहीं करते थे। Mughals created a huge empire and accomplished much more what had hitherto seemed impossible in short time. मतलब जो अब तक छोटे वक्त पे कम टाइम में इतना वास्ट एम्पायर अपने अंडर करना, इतने लोगों को भाई शांतिमय तरीके से चलाना, ये अभी तक क्या था, इम्पॉसिबल था, बट इन्होंने वो चीज़ अकम्प्लिश की, उसको पॉसिबल करके दिखाया, ठीक है। They captured Indian subcontinent, introduced different ideas of governance, left a political legacy. इन्होंने भाई कैप्चर तो किया इंडियन सबकॉन्टिनेंट को, राजा महाराजा को धीरे धीरे कैप्चर करने लग गए, बट इनका तरीका अलग था, एडमिनिस्ट्रेशन का, चीज़ों को चलाने का तरीका इनका बहुत अलग था। ये पसंद नहीं करते थे कि किसी राजा को हरा दिया तो जेल डाल दो, मार दो, ये पसंद नहीं करते थे। चाहते थे कि शांति से वो भी खुश रहे, हम भी खुश रहे। तो ऐसे में उनको पता था ना, जब हमें लगता है कि हमारा लीडर अच्छा है, खुश है, ज़्यादा कुछ नहीं करता, तो हम बोलते हैं ठीक है चलने दो, भले लीडर है, हम इसके अंडर है तो क्या हो गया, एटलीस्ट हम शांति से तो है, हमें जेल में तो नहीं डाल रहा, हमें परेशान तो नहीं कर रहा। तो ऐसे ही तो इन लोगों ने यही स्ट्रैटेजी अपनाई, सब कुछ बहुत यूनिवर्सल पीसफुल चले और रिलीजियसफुली भी जिसका जो धर्म है वो फॉलो करे, ऐसा कुछ वो नहीं करते थे। आया समझ में? मतलब पॉलिटिकल लीगेसी इनकी अलग थी, इन्होंने वैसी वाली नहीं अपनाई, मार काट वाली, जेल वगैरह में डाल दो, परेशान करो।
आया समझ में? आगे बढ़े। अच्छा, how Babur became the ruler of Delhi. जब बाबर आया स्टार्टिंग में तो ये रूलर कैसे बना दिल्ली का? हमने देखा था 12 साल की उम्र में फेरागाना में मतलब ये इनको बिठा दिया गया था गद्दी में, ठीक है। उसके बाद फिर इन्हें हटना पड़ा, क्यों? क्योंकि उज़्बेक्स आ गए थे, ठीक है। बाद में इधर उधर कुछ साल घूमने के बाद इन्होंने काबुल को अपने अंडर लिया। उसके बाद काबुल को अपने अंडर लेने के बाद इन्होंने क्या करा, इन्होंने इब्राहिम लोदी को हराया, ठीक है। देखते हैं क्या आंसर है। Babur succeeded to the throne of Fergana in 1494 at the tender age of 12 years. महज 12 साल की उम्र में, सिर्फ 12 साल क्या होता है आप सोचो, 12 साल की उम्र में भाई इनको गद्दी में बिठा दिया गया फेरगाना की, ठीक है, बिठा दिया तो क्या करें, हट तो सकते नहीं, गद्दी में बिठा दिया है। Unfortunately, he had to leave his ancestral throne due to the invasion of the Uzbeks, a Mongol group. एक मंगोल ग्रुप था उज़्बेक्स, उन्होंने इन्वेशन कर दिया, वो लोग आ गए, तो उसके कारण इन्हें अपनी एंसेस्ट्रल गद्दी, जिसमें मतलब जो उनकी खुद की थी, जो उनके वंशजों की थी, उनसे इन्हें हटना पड़ा, है ना, जो उनके पूर्वजों की थी भाई, जो उनकी चलती हुई आ रही थी, उनसे किसे, जो बाबर को हटना पड़ा। He wandered for several years, भाई काफ़ी सालों तक वो इधर उधर ऐसे घूमते रहे, देखते रहे कैसा क्या करना है, जीतना है, जो भी है। Then in 1504 he seized Kabul. फिर 1504 में उन्होंने किसको जीता, उन्होंने काबुल को अपने अंडर लिया। In 1526 he defeated the Sultan of Delhi Ibrahim Lodi. फिर इन्होंने 1526, 1526 में किसको हराया, जो दिल्ली के सुल्तान उस वक्त थे। कौन थे दिल्ली के सुल्तान उस वक्त? इब्राहिम लोदी थे। कौन थे? इब्राहिम लोदी थे, तो उनको इन्होंने हराया। At the battle of Panipat, कौन सी बैटल में? बैटल ऑफ पानीपत। और फिर उन्होंने क्या करा, क्या कैप्चर कर लिया, जब भाई इब्राहिम लोदी को हरा दिया तो दिल्ली और आगरा किसके अंडर आ गया, दिल्ली और आगरा आ गया बाबर के अंडर। अब जब दिल्ली और आगरा बाबर के अंडर आ गया तो क्या बन गई, क्या हुआ फिर, फिर फाउंडेशन हुआ किसका, मुगल एम्पायर का। फिर किसकी शुरुआत हुई, मुगल एम्पायर की शुरुआत हुई। तो वेरी फर्स्ट रूलर कौन थे मुगल एम्पायर के, बाबर थे, ठीक है। उन्होंने दिल्ली आगरा कैसे हथियाया, हरा के इब्राहिम लोदी को। आगे बढ़े, आया समझ में? अच्छा 13 क्वेश्चन हमारे हो गए, अभी तक आपने लाइक किया कि नहीं किया, फटाफट से लाइक कर दो अगर भूल गए हो तो। फिर आगे बढ़ते हैं, बढ़े आगे। अच्छा, analyse the Mughal relation with other rulers, specially with the Rajput. हमने देखा था कि भाई दो दूसरे राजा थे <coughs> उनसे अपना रूल बढ़िया बना के चलते थे, रिलेशन मतलब बढ़िया बना के चलते थे, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, शांतिमय तरीके से चीज़ें चले। तो क्या करना है भाई, हमें एनालाइज करना है, स्पेशली राजपूत से। हमने देखा था ना कि जैसे जहांगीर की जो मदर थी वो भी राजपूत प्रिंसेस थी, उनसे शादी करी थी, ठीक है। हमने क्या देखा था कि जो राजपूत राजा महाराजा थे वो अपनी बेटी बहनों की शादी इनमें करा देते थे ताकि खुद भी उनको अच्छी खासी पोजीशन मिल जाए, सब कुछ बढ़िया से चले। तो वो रिलेशन हम देखते हैं।
The Mughal rulers constantly campaign against rulers who were not ready to accept their authority. अब क्या था, लगातार वो इस चीज़ में लगे रहते थे कि जब तक कोई रूलर उनकी जो अथॉरिटी, पावर को एक्सेप्ट ना करे, उनके अधीन ना आ जाए, उनके अंडर ना आ जाए, वो लगातार कैंपेन करते रहते थे। कुछ ना कुछ वॉर वगैरह या जो भी है उनका चलता रहता था, रुकते नहीं थे कि अरे चलो यार नहीं सुन रहा तो नहीं, लगातार लगे रहते थे। तो the Mughal ruler constantly campaign against rulers who were not ready to accept their authority. Gradually, when the Mughals became powerful, many other rulers joined them willingly. अब जब लगा कि अरे ये तो पावरफुल बन रहे हैं, ये तो इनकी तो सत्ता बनती जा रही है, ये तो फैलते जा रहे हैं, अच्छा खासा वास्ट एम्पायर बना रहे हैं, तो क्यों ना हम इन्हें ज्वाइन कर लें, हमारा भी फायदा होगा। होता है ना, जब पहले तो हमें लगता है अरे ये कौन आए हैं जो हम इनके अंडर आए, धीरे धीरे जब लगा कि ये तो फटाफट फटाफट ये तो फैलते जा रहे हैं, इनका तो अपना स-, राजपाट है, शासन स-, छाया हुआ है इनका, तो जो दूसरे राजा है वो विलिंगली स्वेच्छा से, अपनी इच्छा से ऐड होते जा रहे थे इनमें कि चलो ठीक है हम भी इनको ज्वाइन कर लेते हैं। तो क्या हो गया, gradually when the Mughal become powerful, जब Mughals पावरफुल बन गए, अच्छे दमदार बन गए, तो जो दूसरे राजा है वो अपनी इच्छा से इनसे क्या होने लगे, ज्वाइन होने लग गए। Many Rajputs offered their daughters into Mughal families in order to gain high position or offices. अब क्या हुआ, जो बहुत से राजपूत थे वो अपनी बेटियों की शादी कराने लग गए किसमें, मुगल फैमिलीज में, ठीक है, अपनी बेटियों की शादी मुगल फैमिलीज में कराने लग गए, ताकि क्या होगा भाई, रिश्तेदारी बन जाएगी, जवाई सा बन जाएंगे, ठीक है, और क्या होगा, अच्छी पोजीशन जवाई सा हमें दे ही देंगे, अच्छे ऑफिस में बिठाई देंगे, ठीक है। तो इस लालच में अपनी बेटियों की शादी कराने लग गए Mughals में। The Sisodia Rajputs refused to accept Mughal authority for a long time. But कौन थे, एक सिसोदिया राजपूत थे, उन्होंने काफी लंबे समय तक, उन्होंने काफी लंबे समय तक भाई रिफ्यूज करते रहे। उन, वो इस चीज़ के अगेंस्ट थे, उनको पसंद नहीं था। वो काफ़ी समय तक जो Mughals की अथॉरिटी को एक्सेप्ट करने के लिए मना करते रहे। होते ना कुछ नहीं करना हमें, जाओ बाकी सब भले आपके साथ ऐड हो रहे हो, शादी करा रहे हो, हमको कोई मतलब नहीं है, मुझे आपके साथ ऐड नहीं होना तो नहीं होना। तो काफ़ी लंबे समय तक ये जो सिसोदिया राजपूत थे ये मना करते रहे। Mughals never humiliated their opponents even though they got defeated by them. This quality enabled them to extend their influence. But Mughals की खासियत ये थी कि उन्होंने क्या स्ट्रैटेजी अपनाई थी कि अगर वो अपने ओपोनेंट को हरा भी देते थे तो कभी उन पर अत्याचार नहीं करते थे, उनको हैरस नहीं करते थे, ह्यूमिलिएट नहीं करते थे। तो इसी कारण उनका जो इन्फ्लुएंस है ना बढ़ता गया आसपास की जगहों पे। जब उन्हें लगा कि ये तो कितने पावरफुल लोग हैं, बट फिर भी हमें हराने के बाद ये हमें कुछ नहीं करते, हमारे साथ कुछ भी गलत नहीं करते, है ना, कुछ दबाव नहीं बनाते, तो बढ़िया है ना, क्या दिक्कत है, जब ऐसा शासन चल रहा है तो क्या दिक्कत है। तो इसी स्ट्रैटेजी के कारण जो Mughals के रिलेशन ना बाकी सबसे बहुत अच्छे बने रहे, ठीक है। जो रिफ्यूज़ करते भी रहे तो धीरे बाद में जब माने, जैसे सिसोदिया राजपूत उन्होंने नहीं माना, बट बाद में जब वो माने, बट कभी उनको जो Mughals ने ह्यूमिलिएट नहीं करा।
चाहे तो कर सकते थे कि यार अभी तो तुम तो हमारी बात मान नहीं रहे थे, इसको तो बताते, एक बार हरा दे तो इसको बताते, बट नहीं, ऐसा कभी नहीं करते थे। सबसे अच्छे रिलेशन बना के चलते थे। जैसे हमने देखा ना, बाकी तो राजा महाराजा अपनी बेटियों की शादी करा रहे हैं, ठीक है, तो इसी कारण से इनका जो था बढ़िया रिलेशन सबसे चलता था, स्पेशली राजपूत से, ठीक है। इसी कारण इनका इन्फ्लुएंस, प्रभाव बहुत अच्छा था। आगे बढ़े, समझ में आया ना? अच्छा बन के रहना पड़ता है। इससे क्या समझ में आया? अच्छा बन के रहना पड़ता है अगर ज़्यादा देर तक टिकना है। अगर कम समय के लिए टिकना है तो अपना असली रंग दिखा दो, बट अच्छे बन के रहो, प्यार से रहो, है ना, सबकी इज्जत करो, रिस्पेक्ट करो, तो क्या होगा, आपकी सत्ता रहेगी, आपकी खुद की भी इज्जत रहेगी लंबे टाइम के लिए। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। How Todarmal organise this revenue system. Todarmal ने कैसे जो है ऑर्गेनाइज करा हुआ था रेवेन्यू सिस्टम को, देखते हैं। Todarmal was Akbar's revenue minister. Todarmal कौन कौन थे? अकबर के रेवेन्यू मिनिस्टर थे। कौन से मिनिस्टर थे? Todarmal was Akbar's revenue minister. पहले ये तो पता चल जाए कि टोडरमल कौन थे, क्योंकि यही पता नहीं चलेगा तो बाकी आगे का कैसे करेंगे। He carried out a careful survey of crop yields, prices and areas cultivated for a 10 years period, 1572-1580। मतलब उन्होंने क्या करा, उन्होंने, क्योंकि जो Mughals थे उनका जो अर्निंग होती थी, जो मेजर अर्निंग होती थी, जो उनकी इनकम थी कहाँ से आती थी, वो जो मेजर उनकी इनकम आती थी वो एग्रीकल्चर से आती थी, मतलब पीजेंट के थ्रू आती थी। जो पीजेंट प्रोड्यूस करते थे, जो क्रॉप्स आती थी, उनसे इनकी इनकम बनती थी। तो भाई सर्वे करा किसने? तोडरमल ने। He carried out a careful survey of crop yield, crop जो उग रही उनका प्रॉपर सर्वे करने लग गए, उनकी प्राइसेस और एरिया ऑफ कल्टीवेशन हर चीज़ देखने लग गए। लगभग 10 साल के पीरियड का उन्होंने डेटा वगैरह पूरा सर्वे करा। अब सर्वे करा, ठीक है, देखा कौन सी क्रॉप कब उग रही है, ठीक है, कौन सी क्रॉप के फायदे, जो भी उन्होंने देखा होगा, चीज़ें नोटिस की होगी, 10 साल का लगभग उन्होंने सर्वे करा। On the basis of this survey tax was fixed on each crop in cash. अब इस सर्वे के बेसिस पे टैक्स क्या करा जाता था, फिक्स करा जाता था। इस सर्वे के बेसिस पे, on the basis of this survey tax was fixed on each crop in cash. Her crop में अलग अलग क्रॉप, जैसे वीट की अलग हो गई, राइस की अलग हो गई, इस तरीके की जो अलग अलग क्रॉप थी उन पे टैक्स फिक्स होने लग गया, ठीक है, कैश के फॉर्म में। Each province was divided into revenue circles with its own schedule of revenue rates for individual crop. Her provinces अलग अलग उसमें डिवाइड हो गई और हर प्रोविंस की हर अलग अलग क्रॉप की अपनी अपनी क्या होने लग गई, टैक्स होने लग गई, टैक्स रेट सबके सेट होने लग गए। बोल रहे हैं ना, ईच Each province was divided into revenue circle. हर प्रोविंस रेवेन्यू सर्कल में डिवाइड होने लग गई with its own schedule of revenue rates for individual crop. अब क्या था, जो अलग अलग प्रोविंस में जो अलग अलग क्रॉप थी उनके सबके अपने अपने रेट सेट कर दिए गए थे, ठीक है। This revenue system came to be known as zabt. और इसी रेवेन्यू सिस्टम को क्या माना जाता है, इसी रेवेन्यू सिस्टम को कहा जाता है जब्त। क्या कहा जाता है ये रेवेन्यू सिस्टम को? जब्त कहा जाता है, ठीक है। However, this Zabt system was prevalent in only those areas where Mughal administrators could survey the land. यहाँ पे ये वही जगह पे पॉसिबल था जहाँ पे सर्वे हो सकता है। अब जहाँ पे सर्वे होगा वहीं पर ही तो जब्त सिस्टम होगा, मतलब वहीं पर ही हम बता सकते हैं कि भाई कौन सी क्रॉप का क्या रेट होगा, किसका क्या फ़ायदा हो रहा है, तो वही पॉसिबल था। तो इसी कारण हमने देखा कि ये जो रेवेन्यू सिस्टम टोडरमल लाए थे, कौन सा जब्त सिस्टम, इसके बारे में हमने देखा। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो question number 16, given account of Akbarnama and Ain Akbari. किसके बारे में बताना है हमें? हमें बताना है अकबरनामा के बारे में और आईने अकबरी के बारे में बताना है। किस किस के बारे में? अकबरनामा और आईने अकबरी के बारे में बताना है। किसने लिखा था ये? अच्छा, ये लिखा किसने था ये बता दो, चलो कमेंट में फटाफट से मुझे बताओ लिखा किसने था और वो अकबर का कौन था? अबुल फजल ने, जो अकबर फ्रेंड भी मानते थे जिन्हें। देखते हैं Abul Fazl one of Akbar's close friend and courtiers, जो अकबर के क्लोज फ्रेंड थे और कोर्टियर्स भी थे। क्या नाम था उनका? नाम भाई इंपॉर्टेंट है, अबुल फजल। क्या नाम था उनका? अबुल फजल, जो अकबर के क्लोज फ्रेंड थे और कोर्टियर्स भी थे। उन्होंने 3 वॉल्यूम history लिखी थी। किसकी? अकबर की। 3 वॉल्यूम में कि, कितने पार्ट्स में थी? 3 पार्ट्स में थी। कितने? 3 पार्ट्स में थी। It was titled as Akbarnama. और क्या नाम दिया गया था उसको? नाम दिया गया था उसको, it was titled as Akbarnama. क्या नाम दिया गया था भाई? अकबरनामा नाम दिया गया था। The first volume speaks about the Akbar's ancestors. The second volume recorded the events of Akbar's reign. Ain Akbari is the third volume. It deals with the Akbar's administration, household, army, the revenues and the geography of the empire. कितने वॉल्यूम हमने देखे? 3 वॉल्यूम। कितने वॉल्यूम देखे हमने? हमने देखे भाई 3 वॉल्यूम, ठीक है। अब ये क्या बता रहे हैं, फर्स्ट वॉल्यूम में क्या था? तो the first volume speaks about, पहला वॉल्यूम क्या बता रहा है? अकबर के एंसेस्टर्स के बारे में। पहले वॉल्यूम में अकबर के एंसेस्टर्स के बारे में डिटेल है। सेकेंड वॉल्यूम में बता रहा है the second volume recorded the events of Akbar reign, मतलब जब अकबर का शासन था उसके टाइम पे जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए होंगे, किससे कहानी जो भी हुई होगी उसके बारे में बता रहा है, ठीक है। अब आईने अकबरी जो थर्ड वॉल्यूम था, तो थर्ड वॉल्यूम क्या बता रहा है?
Ain Akbari is third volume. It deals with the Akbar's administration, household, army, the revenues and the geography of the empire. Third volume क्या बता रहा है? थर्ड वॉल्यूम बता रहा है अकबर के मतलब हाउस होल्ड, आर्मी से रिलेटेड, वेल्थ वगैरह से रिलेटेड, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, ज्योग्राफी कैसी क्या थी, भौगोलिक कंडीशन, ये सारी चीज़ें आईनी अकबरी यानी थर्ड वॉल्यूम बता रहा है अकबर का। तो क्या देखा हमने, अगर इतना समझे तो अबुल फजल से अकबर ने कहा था कि भाई आप ज़रा मेरी history के बारे में लिखिए, मेरी history लिखिए, ठीक है, लिखी उन्होंने। थ्री वॉल्यूम में उन्होंने लिखी। फर्स्ट वॉल्यूम किसके बारे में बताता है? अकबर के एंसेस्टर्स के बारे में बताता है, मतलब उनके पूर्वजों के बारे में, उनके बारे में रहेगा। सेकेंड वॉल्यूम क्या बताता है? जो भी अकबर के शासन के टाइम पे जो भी इवेंट्स हुए उसके बारे में। और आईने अकबरी क्या है? थर्ड वॉल्यूम है जो क्या बताता है? अकबर के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, house hold, army, revenue system और एम्पायर के बारे में, मतलब जोग्राफिकल कंडीशंस के बारे में, ठीक है। और नाम क्या दिया गया इसको? It was titled as Akbarnama. क्या नाम दिया गया? अकबरनामा। थर्ड वॉल्यूम का क्या नाम था? Ain Akbari. This book also provide detail about the traditions and cultures of the Indian people. मतलब उस वक्त पे <coughs> जो इंडियन पीपल थे उनकी क्या खासियत रही, कैसे उनके कस्टम्स, ट्रेडिशंस थे, रिलीजन्स थे, क्या कल्चरल बैकग्राउंड, क्या क्या प्रैक्टिसेस थी, ये सारे ट्रेडिशंस, रिच ट्रेडिशन भी उस पर शामिल है, <coughs> ठीक है। क्या बता रहा है? This book also provide details about the traditions and cultures of the Indian people, है ना, इंडियन पीपल के कल्चर ट्रेडिशन के बारे में बता रहा है। It is rich in statistical details about things as diverse as crops, yields, prices, wages and revenues. और ये क्या बता रहा है भाई? अच्छी सी अच्छी डिटेल बता रहे हैं, किससे related? It is rich in statistical detail, अच्छी सी स्टैटिस्टिकल डिटेल इसमें बताई गई है about things as diverse as crops, जैसे भाई डाइवर्स चीज़ें, हर हर चीज़ के बारे में, क्रॉप्स के बारे में, यील्ड्स के बारे में, प्राइसेस कैसे क्या थे उस टाइम पे, जो भी चलता होगा, वेजेस कितनी क्या दी जाती थी, रेवेन्यू सिस्टम, रेवेन्यू कैसे क्या था, तो हर चीज़ की डिटेल, ट्रेडिशंस वगैरह जो <coughs> सारी डिटेल इसमें बताई गई थी। किसमें भाई? अकबरनामा और आईनी अकबरी की बात करी जा रही है। आया समझ में? अच्छे से आया? मैंने अलग अलग कलर में इसलिए मेंशन करा, दिख जाए आपको, ठीक है। First volume, second volume, third volume. आगे बढ़े, कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? चलो question number 17, what were the main features of Sulh Kul? Sulh Kul को के जो है मेन फीचर क्या थे? क्या नाम है भाई? सुलह कुल।
जिसका मतलब क्या होता है? जिसका एक और मतलब होता है यूनिवर्सल पीस। क्या मतलब होता है जिसका एक और, जिसका एक और मतलब है भाई यूनिवर्सल पीस। याद करो इसके बारे में किसने बताया, किसके बारे में है ये, अकबर के पॉलिसीज के बारे में देखते हैं। The idea of Sulh-i-Kul was introduced by the Akbar the Great. कि किसने आइडिया लेकर आया था, कौन लेकर आया था? सुलह कुल का idea introduced by Akbar the Great. भाई अकबर लेकर आए थे। It meant universal peace. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब था universal peace. It main features were, इसके जो मेन फीचर्स है क्या थे? देखो सुलह कुल कौन लेकर आए थे? सुलह कुल को लेकर आए थे अकबर द ग्रेट एम्परर। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब था यूनिवर्सल पीस। अब आप पीस यानी शांति से समझ सकते हो, है ना, सार्वभौमिक मतलब सब जगह से शांति, कोई टेंशन ना हो। This idea was based on idea of tolerance. ये जो आइडिया है किस पर बेस्ड था? ये टॉलरेंस के आइडिया पर बेस्ड था। This idea was based on tolerance which did not discriminate between people different religions in his realm. इसका मतलब ये है कि जैसे अलग-अलग धर्मों के लोग थे, हमने पढ़ा था ना कि काफ़ी डाइवर्स कंट्री है इंडिया, तो उस टाइम पे भी डाइवर्सिटी थी, अलग-अलग धर्म अलग-अलग कास्ट के लोग थे, तो सबके साथ पीसफुली रहना, सबकी इज्जत करना, सबके रिलीजन के प्रति टॉलरेट रहना, पेशेंस बना के रखना, चिढ़ना नहीं कि अगर कोई पूजा करते हुए दिख रहा है तो चिढ़ रहे हैं, कोई अलग अलग लैंग्वेज बोलते हुए दिख रहा है तो हम चिढ़ रहे हैं, नहीं। एक जो पेशेंटली जो टॉलरेंस जो दिखाया गया है इसमें ये बात कहते हैं यूनिवर्सल पीस में। The idea was based on idea of tolerance which did not discriminate between people of different religions. मतलब जो उन-, उसके, अ, रीन में, जब अकबर का जो रीन था उनके शासन में, उनके एरिया में, सल मतलब उनके राज्य में अगर कोई भी अलग-अलग धर्म के लोग हैं तो किसी के बीच में कोई भेदभाव ना हो, ठीक है। This idea focused on a system of ethics which included honesty, justice and peace. ये कुछ एथिक्स पर भी बेस्ड है, जैसे भाई सबके साथ न्याय होना चाहिए, इक्वालिटी हो, जस्टिस हो, ऑनेस्टी हो और पीस बने रहे। These values were universally applicable. और ये जो वैल्यूज है यूनिवर्सली, यूनिवर्सली क्या रहेगी भाई, एप्लीकेबल रहेगी। मतलब ओवरऑल यही है कि सबकी इज्जत करो, सारे धर्मों को इक्वल मानो, ठीक है, सबके साथ बराबर जस्टिस हो, सब ऑनेस्ट रहें और इसके कारण चीज़ें क्या रहेंगी, पीसफुल रहेंगी। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चलो question number 18, who were mansabdars, what were their duties. भाई मनसबदार्स कौन थे और उनकी ड्यूटी क्या थी? मुगल के अंडर जो सर्विस करते थे, हम बोलते हैं ना मनसबदार, जो इंडिविजुअल जो जिनको जो होल्ड करते थे क्या, मनसब। मनसब यानी कोई रैंक या क्या पोजीशन, ठीक है, देखते हैं।
With the expansion of different regions of the Mughal Empire, they recruited diverse bodies of people. The empire started with the smaller Turkish nobles, Turanis, expanded to include Iranians, Indian Muslims, Afghans, Rajputs, Marathas and other groups. अब क्या हुआ, जैसे जैसे भाई एम्पायर बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा, जिम्मेदारी बढ़ेगी। With the expansion of different regions of Mughal empire, भाई जैसे जैसे एक्सपांड होने लगा मुगल एम्पायर, उन्होंने क्या शुरू कर दिया, they recruited diverse bodies of people, मतलब अलग-अलग जगह से लोगों को रिक्रूटमेंट देने लग गए, है ना। हम बोलते हैं ना ऑफिस बढ़ रहा है, काम बढ़ रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉय चाहिए, ऐसे। The empire started with the smaller Turkish nobles. Empire शुरू कैसे हुआ, पहले कौन थे, पहले स्मॉल टर्किश नोबल्स थे। The empire started with the smaller Turkish nobles Turanis, और एक्सपांड हुआ किसके साथ, किन किन को फिर इंक्लूड करा इन्होंने, फिर इन्होंने इंक्लूड करा Iranians, Indian Muslims, Afghans, Rajputs, Marathas और अदर ग्रुप्स, यानी काफ़ी लोगों को इंक्लूड करा, अलग-अलग डाइवर्स लोगों को। People who join Mughal service were enrolled as mansabdar. जैसे कि मैंने बताया, जो लोग मुगल आर्मी मतलब Mughals को ज्वाइन कर रहे थे, Mughals की सर्विस को ज्वाइन कर रहे थे, उनको क्या कहा जाता है, मनसबदार। जो लोग people who join Mughal services were enrolled as mansabdar, उनको क्या कहा गया, उनको मनसबदार कहा गया। The term mansabdar refers to an individual who holds a mansab, meaning a position or a rank. मनसबदार का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि ऐसा individual, the term mansabdar refers to an individual who holds a mansab, meaning a position और रैंक। ऐसा पर्सन, पर्सन, इंसान या इंडिविजुअल जो क्या करता है, रैंक और पोजीशन को होल्ड करता है, उसे क्या बोलते हैं, मनसबदार बोलते हैं, ठीक है, जो मुगल के अंडर सर्विस करते हैं। It was a grading system used by the Mughals to fix, ये ग्रेडिंग सिस्टम था। अब ग्रेडिंग सिस्टम था तो Mughals क्या यूज करते थे, it was a grading system used by Mughal to fix. ये ग्रेडिंग सिस्टम Mughals किस चीज़ को फिक्स करने के लिए यूज करते थे, ये मुगल सिस्टम भाई Mughals जो है यूज करते थे टू फिक्स रैंक, सैलरी और मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी। रैंक, सैलरी और मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अ, जो है, अ, ग्रेड करने के लिए, भाई उनको रैंकिंग देने के लिए ये सिस्टम यूज होता था। आया समझ में? ये क्या पढ़ रहे हैं हम कि मनसबदार कौन थे और कैसे उनकी ड्यूटीज़ थी, क्या उनकी ड्यूटीज़ थी। तो हमने देखा कि भाई जब रूल एक्सपांड हो रहा था, रूल बढ़ेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा काम करने वाले लोग चाहिए पड़ेंगे। तो इन्होंने क्या सोचा, इन्होंने अलग-अलग ग्रुप के अलग-अलग कल्चर रिलीजन बेस्ड के लोग को रिक्रूट किया, है ना। अब मनसबदार कौन थे भाई, जो लोग मुगल सर्विस में ज्वाइन हुए, ठीक है, उन्हें मनसबदार कहा गया। मतलब ऐसे इंडिविजुअल जो क्या कर रहे हैं, जो, जो मनसब होल्ड करते हैं, यानी कोई रैंक और पोजीशन उनको दी जाती है, उन्हें मनसबदार कहा जाता है, ठीक है।
ये ग्रेडिंग सिस्टम था। इस ग्रेडिंग सिस्टम के थ्रू क्या होता था, रैंक डिसाइड होती थी, उसकी सैलरी डिसाइड होती थी और कितनी मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ये सारी चीज़ें डिसाइडेड रहती थी। आया समझ में? कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। Rank and salary were determined by the numerical value called जात। अब जो रैंक और सैलरी है वो किसके द्वारा डिटरमाइन की जाती थी? एक वैल्यू, एक न्यूमेरिकल वैल्यू यूज होती थी, जिसको क्या बोलते थे, उस न्यूमेरिकल वैल्यू को बोलते थे, क्या बोलते थे उस न्यूमेरिकल वैल्यू को? जात। The higher the जात, the more prestigious was the noble's position in court and the largest, larger his salary. मतलब जितनी अच्छी जात होगी यानी उतनी अच्छी क्या होगी, पोजीशन होगी। पोजीशन होगी तो भाई पैसा होगा, यानी सैलरी अच्छी होगी। तो द हायर द जात the more prestigious was the noble's position, उतनी अच्छी प्रेस्टीजियस नोबल की पोजीशन होगी, ठीक है, और उतनी अच्छी उसकी सैलरी भी होगी। The Mansabdar's military responsibilities required him to maintain a specified number of सवार और कैवलरी मैन। जो मनसबदार की मिलिट्री थी वो क्या करती थी भाई, जो मनसबदार military required responsibilities required him to maintain a specified number of सवार और कैवलरी मैन। मतलब ये जो मनसबदार थे इनका क्या काम था, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि भाई आप कैवलरी मैन कितने सवार होने चाहिए, कैसा क्या होना चाहिए, इसको आप मेंटेन कीजिए, ठीक है। Mansabdar receive their salaries as revenue assignments called jagirs. अब इनकी सैलरी कैसे आती थी, ये तो हमने देख लिया कि जितना अच्छा ज़ात होगी उतनी अच्छी पोजीशन सैलरी होगी, बट सैलरी आती कैसे थी, तो सैलरी इनकी आती थी रेवेन्यू असाइनमेंट से। जो इनकी सैलरी आती थी मनसबदार की वो रेवेन्यू असाइनमेंट से आती थी, जिसको <coughs> जिसको जागीर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जागीर कहा जाता था। Which were somewhat like iqtas, जो किसकी तरह थी? इक्तास की तरह थी। हमने पढ़ा था ना पुराने चैप्टर में इक्तास और इक्तेदार वगैरह, याद करो, मुक्ति, इक्ता, इक्तेदार हमने पढ़ा था, तो इक्तास की तरह ही थी। But unlike muqtis most mansabdars did not actually reside in और एडमिनिस्टर देयर जागीर। जैसे मुक्ति थे ना कि अपने एरिया में रह रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, चीज़ें संभाल रहे हैं, तो ये लोग वहाँ नहीं रहते थे, ये लोग वहाँ रह के काम नहीं करते थे। कौन? जो मनसबदार थे। इनका थोड़ा सिस्टम अलग था। क्या था? But unlike muqtis mansabdars did not actually reside in over administrator their jagir. The revenue collected for them by their servant. इसमें क्या था, जो रेवेन्यू कलेक्ट करके लाते थे वो उनके सर्वेंट लेकर आते थे, मतलब ये खुद फिजिकली वहाँ प्रेजेंट नहीं होते थे। जैसे हम इक्ता वगैरह हमने मुक्ति इसका देखा था, वो लोग प्रेजेंट रहते थे, बट ये लोग जो मनसबदार थे ये खुद मतलब फिजिकली उस जगह पे प्रेजेंट नहीं रहते। इनके लिए कौन काम करता है? इनके सर्वेंट, जो रेवेन्यू कलेक्ट करके लाने का काम कर, करते थे और इन्हें देते होंगे। आया समझ में? और ये इस वक्त क्या करते थे, दो दूसरी जगह काम करते थे। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? चलो, In Akbar reign these jagirs were carefully assessed. अब क्या था, जब अकबर का, अकबर का शासन था तो उस वक्त ये जागीर से ना इनको प्रॉपर असेस किया जाता था, पूरा एवेल्यूशन वगैरह किया जाता था। तो these jagirs were carefully assessed in Akbar's reign so that their revenue collect from the subjects were roughly equal to the salary of the mansabdar, ताकि भाई प्रॉपर असेसमेंट होगा तो इनकी जो सैलरी थी बहुत ही मतलब क्या रहता लगभग किसके इक्वल रहती थी, जितना रेवेन्यू ये लोग अर्न करते थे, ठीक है, जितना रेवेन्यू ये लोग पे करते थे। But in Aurangzeb's time these jagirs were not carefully assessed. But Aurangzeb के टाइम पे इनको इतने अच्छे से असेसमेंट नहीं किया जाता था, थोड़ा सा लाइटली ले लिया जाता था चीज़ों को। तो in Aurangzeb time the jagirs were not carefully assessed, jagirs को केयरफुली असेस नहीं किया जाता था। There was a huge increase in the number of mansabdar. इस टाइम पे क्या हुआ था भाई, मनसबदार की नंबर में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ था, बहुत इंक्रीज हुए थे, which meant a long wait before they receive a jagir. मतलब उनको जागीर मिलने में भी टाइम लगता था। Many jagirdars try to extract as much revenue as possible whenever they get the jagir. अब क्या था भाई, लालच आता है तो जागीरदार क्या करते थे भाई, कोशिश करते थे कि जितना से जितना ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जो उनके अंडर अभी लैंड है जिसके थ्रू वो अर्न कर पाए तो अर्न करते थे, ठीक है। कब होता था, औरंगजेब के टाइम पे। हमने क्या देखा, अकबर के टाइम पे तो प्रॉपरली असेस होता था, चीज़ों का एवेल्यूशन होता था। आया समझ में, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? तो ये हमने क्या देखा, मनसबदार और उनके वर्क के बारे में, ठीक है। आगे बढ़े, चलो। Who were the zamindars, what duties were assigned to them, what is zabt. अब ये जमींदार कौन थे, इनको ड्यूटीज क्या असाइन थी और ये जब्त क्या है, ये हमें बताना है। देखते हैं। The main source of income of Mughal rulers was tax on the produce of the peasantry. Main source of income Mughals का किस पे था भाई, पीजेंट पे था। जो पीजेंट प्रोड्यूस करते थे तो वही जो मेन सोर्स ऑफ इनकम था किसका, Mughals का, was tax on the produce of the peasantry. मतलब जो टैक्स पीजेंट्री को प्रोड्यूस करके मिलता था वही सोर्स ऑफ इनकम था मेन। मतलब जो किसान अनाज उगा रहा है उससे जो रेवेन्यू अर्न हो रहा है, टैक्स अर्न हो रहा है, उसी के थ्रू भाई इनकम होती थी किसकी, वही मेजर सोर्स था इनकम का, किसके, Mughals के। In most places peasant paid taxes through the rural elites, that is the headman और द लोकल चीफ्टन्स। अब बहुत सी जगहों पे तो क्या होता था, जो पीजेंट थे कैसे टैक्स पे करते थे, with the help of, in most places peasant paid taxes through the rural elites, rural elites के थ्रू भाई पे करते थे, ठीक है। That is the headman of local और द लोकल चीफ्टन, मतलब विलेज के हेडमैन या लोकल चीफ्टन क्या करते थे, पे करते थे। In the Mughal Empire, Zamindar is a term used to describe all intermediaries, whether they were local headmen of villages or powerful chieftains. अगर बात करें मुगल एम्पायर के टाइम की, In the Mughal empire zamindar is a term used to describe all intermediaries, whether they were local headmen or villagers or powerful chieftain etcetera. मतलब ये क्या था, इनका काम क्या था ज़मींदार्स का, ये क्या काम करते थे, ये किसको रोल दिया गया था, ये जो ड्यूटी दी गई थी लोकल हेडमैन को, चीफ वगैरह, कप्तान मतलब कैप्टन, इनको जो हेड होंगे उनको ड्यूटी दे दी गई थी। इनको जो टर्म दिया गया था उसको इंटरमीडियरीज, यानी इनको जो टर्म यूज़ करते थे ज़मींदार यूज़ करते थे, ज़मींदार बोला जाता था। क्या काम था भाई, रेंट कलेक्ट करो किसानों से और क्या करो, पे करो Mughals को। Akbar revenue minister Todarmal carried out a careful survey of crop yield, prices and areas cultivated for a 10-year period 1570 to 1580. Tax was fixed on each crop in cash. अब जो अकबर के रेवेन्यू मिनिस्टर थे कौन, टोडरमल, जो अकबर के रेवेन्यू मिनिस्टर थे टोडरमल, वो क्या करा उन्होंने, उन्होंने सर्वे करा प्रॉपर, उन्होंने सर्वे करा किस चीज़ को लेके, भाई क्रॉप उग रही है, ठीक है, उसके प्राइसेस कैसा क्या है, है ना, कहाँ से एरिया से कल्टीवेशन होगा। तो 10 साल के लगभग का ड्यूरेशन का उन्होंने क्या करा, प्रॉपर सर्वे करा और इसके अकॉर्डिंग क्या करा उन्होंने, टैक्स, टैक्स फिक्स करा किसका, क्रॉप का कैश में, हर क्रॉप का अलग अलग क्रॉप का भी टैक्स फिक्स, फिक्स करा कि कैश में लेंगे। आया समझ में क्यों, प्रॉपर उन्होंने सर्वे करा, देखा किसका क्या फ़ायदा है, कौन सी क्रॉप कब उग रही है, अलग अलग टाइप की क्रॉप्स का अलग अलग जो डिसाइड करके और टैक्स लगा, ठीक है। किसने करा ये, रेवेन्यू मिनिस्टर कौन, टोडरमल ने। आगे बढ़े, चलो। Each province was divided into revenue circles with the own schedule of revenue rates for individual crop. जो सारी प्रोविंस थी, ठीक है, वो डिवाइडेड थी रेवेन्यू सर्कल्स में, सारी प्रोविंस रेवेन्यू सर्कल में डिवाइडेड थी और सब में अलग-अलग क्रॉप में अलग-अलग रेट्स क्या है डिसाइडेड थे, ठीक है। This revenue system was known as zabt, और इसी रेवेन्यू सिस्टम को क्या कहा जाता है, इसी रेवेन्यू सिस्टम को कहा जाता है जब्त। Zabt system was prevalent in the those area where Mughal administration could survey the land and keep very careful account. ये जो जब्त सिस्टम है वही पॉसिबल हो सकता था जहाँ पे आराम से सर्वे किया जा सके। सर्वे करेंगे तो सर्वे में पता चलेगा क्रॉप्स के बारे में, है ना, उनके कल्टीवेशन के बारे में, उनके यील्डिंग के बारे में, तभी पॉसिबल हो पाता है जब्त system. This was not possible in the provinces in Gujarat and Bengal. ये कहाँ पॉसिबल नहीं था, ये कौन सी प्रोविंस में पॉसिबल नहीं था, ये गुजरात और बंगाल प्रोविंस में पॉसिबल नहीं था, ठीक है। क्या जब्त सिस्टम जिसमें सर्वे वगैरह होता है। आया समझ में, कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चलो।
Question number 20, give a brief sketch about the Mughal empire in the 17th century and afterward. हमें बताना है 17th century के ड्यूरेशन में और उसके बाद Mughals की कंडीशंस के बारे में, क्या चलता था, उनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा क्या था, देखते हैं। The Mughal Empire in the 17th century and after. The administrative and military efficiency of the Mughal Empire led, led to great economic and commercial prosperity. जो एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स थी, जो एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री एफिशिएंसी थी किसकी, मुगल एम्पायर की, led to the great economic and commercial prosperity. इसके कारण भाई इकोनॉमिक और कमर्शियल प्रॉस्पेरिटी बहुत बढ़िया थी। कमर्शियल ट्रेडिंग, <coughs> भाई सामान लेना ले जाना, बेचना खरीदना, ये बहुत बड़ा, इकोनॉमी अच्छी बढ़ी, ठीक है, तो अच्छी चीज़ है ये। किसके थ्रू आई? एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा चलता था, एफिशिएंट मिलिट्री थी। International travelers describe the state of poverty that existed side by side with the greatest opulence in our country. अब जब उस वक्त इंटरनेशनल ट्रेडर्स आए, ट्रैवलर्स आए सॉरी, उन्होंने देखा कि वाह है तो बहुत बढ़िया, बट साथ में ये भी दिखा कि कैसे भुखमरी छाई हुई है, कैसा मतलब खाने पीने तक को नहीं है लोगों के पास, कुछ लोगों के पास। तो international travellers describe the state of poverty that existed side by side with the greatest opulence in our country. भाई वहाँ पे उस वक्त जब किस तरीके की चीज़ें थी, कैसे भुखमरी छाई हुई थी साइड बाय साइड, मतलब अच्छा सब, सब इतना अच्छा चल रहा था, प्रॉस्पेरिटी थी, बट साइड बाय साइड क्या थी, भुखमरी भी छाई हुई थी, लोग बहुत गरीब भी थे। Documents from the 20th year of Shah Jahan reign inform us that the highest ranking Mansabdar were only 445 in number out of a total of 8,000. जो डॉक्यूमेंट मिला है किसका, शाहजहां का, ट्वेंटी ईयर का, तो क्या बताता है, वो बताता है inform us, inform us that the highest ranking mansabdar, जो हाईएस्ट रैंकिंग मनसबदार था वो सिर्फ कितने थे, ओनली 445 थे। हाईएस्ट रैंकिंग मनसबदार, मनसबदार कितने थे, सिर्फ 445 थे, और कितने में से टोटल 8000 में से, मतलब 8000 मनसबदार थे। तो हाईएस्ट रैंकिंग जिनकी रैंक अच्छी हो वो सिर्फ 445 ही थे। But this small number of mansabdars enjoyed 61.5% of the total estimated revenues. और यही small number of mansabdar enjoy करते थे, मतलब इनको कितना लगभग इनके अंडर कितना जाता था, 61.5% का जो रेवेन्यू इनके अंडर चला जाता था। किन के अंडर चला जाता था, सिर्फ इतने मनस-, कम मनसबदार के अंडर चला जाता था, ठीक है। 61.5% रेवेन्यू इनको चला जाता था, ठीक है, जबकि नंबरिंग कितनी कम है, 8000 में से सिर्फ 445। आगे बढ़े, चलो।
The Mughal emperors and their mansabdar spend a great deal of their income on salaries and goods. अब जो मुगल एम्परर्स थे या मनसबदार थे, ये लोग क्या करते थे भाई, अपनी तनख्वाह बढ़िया खर्च करते थे। क्या क्या खरीदते थे, गुड्स वगैरह खरीदते होंगे। क्या करते थे भाई, mansabdar spend a great deal of their income and salaries and goods, है ना। This expenditure benefited the artisans and peasantry who supplied them with goods and produce. <coughs> जब ये खर्चा कर रहे हैं, सामान खरीद रहे हैं, तो किसी से तो खरीद रहे होंगे, तो किससे खरीदते थे, जैसे पीजेंट्स हैं या आर्टिसंस थे। तो अब ये जो आर्टिसंस है अपना सामान बेच रहे हैं, तो यानी इनकी अर्निंग हो रही है, भले ही इनका खर्चा हो रहा है बट अर्निंग आर्टिसंस और पीजेंट की हो रही है, तो वो इस चीज़ का फ़ायदा लेते थे, उनको बड़ा फ़ायदा होता था। तो this expenditure, this expenditure benefited the artisan and the peasantry who supplied with them goods and produce. The huge scale of revenue collection from the primary producers, the peasant and the artisan left very little of the, for them to invest. अब क्या था भाई, इतना ज़्यादा रेवेन्यू जो कलेक्शन होता था, ठीक है, क्या होता था, the huge scale of revenue collection from the primary producers, जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स का जो रेवेन्यू कलेक्शन होता था, जैसे पीजेंट हो गए, आर्टिसन हो गए, left very little for them to invest, मतलब उनके पास फिर बहुत ही कम बचता था क्या इन्वेस्ट करने के लिए, उनके पास क्या बचता था, बहुत ही कम बचता था कहीं इन्वेस्ट करने के लिए। तो कंडीशन कैसी हो गई थी पीजेंट की, the poor peasants could not invest in additional resources, tools and supplies to increase productivity. अब क्या था, अब जो पीजेंट थे बेचारे, मतलब किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने में या कहीं और खर्चा लगाने में, पैसा लगाने में सक्षम ही नहीं थे, अफोर्ड ही नहीं कर पाते थे। तो जो पुअर पीजेंट थे, the poor peasant could not invest in additional resources, additional resources में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे थे, है ना, resource tools and supplies to increase their productivity, अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज, इंक्रीज करने में वो नहीं ऐड कर पा रहे थे। The wealthier peasantry and artisanal groups, the merchant and bankers profited in this economic world. अब क्या था, जितने वेल्दियर, जितने वेल्दियर रहेंगे पीजेंट्री और आर्टिस्ट, आर्टिसन ग्रुप, तो उसमें क्या रहेगा, जो मर्चेंट्स और बैंकर, बैंकर्स हैं वो प्रॉफिट होते रहेंगे, भाई इनके पास पैसा आएगा तो ये प्रॉफिट होते रहेंगे। तो बेसिकली पीजेंट की कंडीशन बहुत ख़राब थी कि वो बेसिक नीड के लिए, मतलब जो अपने जो प्रोड्यूस, जो टूल्स हैं प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए वो तक नहीं परचेज कर पाते थे, तो बहुत ज़्यादा हालत कैसी थी, ख़राब थी। हमने देखा ना कि कंडीशन अच्छी भी थी बट कहीं कहीं जगह हालत इतनी शॉकिंग थी कि बहुत ज़्यादा पोवर्टी भी फैली हुई थी, ठीक है। The enormous wealth and resources in, commanded by the Mughal elite made them an extremely powerful group of people in the late 17th century. अगर हम बात करें जो इतनी अच्छी wealth, the enormous wealth and resources commanded by the Mughal elite made them an extremely powerful group of people in the late 17th century. मतलब इतना अच्छा वेल्थ, इतनी अच्छी कमाई वगैरह हो गई थी, रेपुटेशन बन गई थी, प्रॉस्पेरिटी, मतलब बहुत बढ़िया सब कुछ हो गया था, रिसोर्सेज आ गई थी, तो क्या बन गए थे, अच्छे पावरफुल बन गए थे, अथॉरिटी आ गई थी लेट सेवनटीन सेंचुरी तक। With the decline of Mughal emperor, their servants emerged as powerful centers of power in some regions. अब क्या था भाई, जैसे जैसे मुगल एम्पायर डिक्लाइन होने लग गया, गिरने लग गया, अब क्या हो गया, जो दूसरे छोटे छोटे जो रूलर्स थे, जो पहले इनके सर्वेंट थे, जो Mughals के अंडर थे, अब वो उठने लग गए थे, वो इमर्ज करने लग गए थे। क्यों? क्योंकि सब अच्छे पावरफुल बढ़िया पैसों वाले बन गए थे। तो अब जब दिख रहा है कि हमारे हेड है, हमारे हेड जो है अब ढील जो है गिर रहे हैं, अब उनके हाथ में सत्ता ज़्यादा संभल नहीं रही है, तो ये लोग अपनी पावर, पावर दिखाने लग गए थे, ठीक है। जैसे दे कंसिस्ट न्यू डायनेस्टी, अपनी अपनी नई नई डायनेस्टी बनाने लग गए थे, जैसे कौन कौन, हैदराबाद और अवध के लोग, ठीक है। मतलब टैग एक वो रहता था, ब्रांड नेम यूज़ करते थे Mughals का, बट ये लोग खुद की जो डायनेस्टी इमर्ज करने लगे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता चला कि भाई मुगल एम्पायर का डिक्लाइन हो रहा है और ये लोग बन भी गए थे अच्छे वेल्दी और पावरफुल। आया समझ में? तो ये कंडीशन हो रखी थी सेवनटीन सेंचुरी और उसके बाद में। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आए? चलो भाई, तो फटाफट से क्या कर दो, फटाफट से लाइक कर दो। इसी के साथ हमारे मोस्ट important questions भाई एंड होते हैं। ट्वेंटी questions हमने सॉल्व करे, बड़ा ही मज़ा आया, बहुत सारे वैरायटी ऑफ questions थे, पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से रिवाइज हो गया है। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री आपको अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.